आशा करता हूँ, आप सब बहुत अच्छे होंगे, मेरे नाम है सिद्धान तक नहीं होतरी, स्टेडी ग्लोस पर आपको बहुत बहुत सभागत है दोस्तों, रामायन महाभारत सौधी के स्कूल करिकुलम में इंक्लिूड कर दिये गए हैं, बहुत अच्छी बात है चैनल को सब्सक्राइब करो यार, थोड़ी रुक्सी गई है, ऐसा मत करो, सब्सक्राइब करते रहो, शेर करते रहो और इस्टा पर मुझे फॉलो करो, अच्छा मैं खबरी आप पर आ गया हूँ, लिंक आपको दे रहा हूँ शॉर्ट स्टोडी, शॉर्ट नॉलेज बाइट्स आपको मैं दूँगा, चार चार पांच पांच मिनिट के, तो आप मुझे वहाँ पर जरूर फॉलो करिए, ऐसे कभी-कभी लेच्छेज बहुत लंबे हो जाते हैं, लेकि वहाँ पर शॉर्ट रहेंगे और टेलिग्राम पर मुझे फॉलो करो, बिल्कुल फॉलो करो, क्योंकि पीडियेफ आपको यहाँ पर मिल जाईगी तो देखो, सौधी के जो प्रिंस मुहमद बिन सल्मान है, वैसे आपको बता दू कि सौधी पे मैंने बहुत सारे लेच्छेज लिए हैं सौधी का हितिहास मैंने कवर किया है, सौधी देश के बारे में बताया है, मुहमद बिन सल्मान की बायाग्राफिया आप जरूर देखिएगा तो अब यह प्रिंस है यह, क्राउन प्रिंस है यह, सेकेंड इन कमांड जिसको बोलते हैं तो अब लगातार वो रिफॉर्म करते जा रहे हैं, सोसाइटी को रिफॉर्म करते जा रहे हैं, उनका विजन 2030 है देखिए एक तरफ तो सौधी जो हैं, मलब प्रिंस सल्मान जो हैं एक तरफ तो बहुत कुछ कर रहे हैं लोगों के लिए और बोलते हैं कि हाँ फ्रीड़म मानी चाहिए सब लेकिन दूसरी तरफ हुमन राइट्स वॉयलिशन हो रहे हैं कोई भी अगर इनके खिलाब बोल रहा है, उसको सीधा गाई भी कर दे रहे हैं तो विजन 2030 जो है, इनका कि सौधी को पूरी तरीके से बदल के रख देंगे, उसमें एक सेकुलर भी है कि सारे धर्मों की जगा, आप क्योंकि देखें वैसे तो सौधी एक कटर देश है यहाँ पे राजा महराजा का रूल है, फैमिली जूल करती है, रॉयल फैमिली जूल करती है ना यहाँ पे बहुत स्ट्रॉंग मिलिटरी है, ना स्ट्रॉंग मीडिया है, क्योंकि दोनों इनके लिए खतरनाक है और अमेरिका का दोस्त है सौधी, तो जो विजन 2030 के तहट, सौधी ने हिंदुईजम और बुद्धिजम को इंक्लिूड कर दिया है क्या बात है, महाभारत रामायन के बारे में बताया जाए गया है आप इस स्टूडेंट्स को ट्विटर पे बहुत इसकी एक पॉजिटिव रिस्पॉंस मिल रहा है, मैं आपको बताता हूँ, ट्विटर यूजर ने एक सवाल शेयर किये है स्क्रीनशॉट शेयर किये कि कौन-कौन से सवाल आयते स्कूल में और उसने बोला है कि सवुदी का यह जो नया करिकुलम है यह एक टॉलरेंट जनरेशन जिसकी बहुत ज़ादा जरूरत है सब धर्मों में पढ़ाओ, सब धर्मों को पढ़ाओ, देखो, मैं आपको एक कंपारिजन देना चाहता हूँ पाकिस्तान की जो टेक्स्ट बुक्स हैं, अनफॉर्चुनेटली सेवन्थ एर्थ क्लास में वहाँ पे लोगों के खिलाफ नफरत भड़ी जाती है बिल्कुल सही बात, especially दूसरे धर्मों के किलाफ, हिंदूों के किलाफ, यह अभी मैं एक BBC की रिपोर्ट देख रहा था, and that is not good इस तरीके के किताबे brainwash करती हैं, और ऐसे करिकुलम को हटाना चाहिए, बच्चे तो छोटे होते हैं, उनको बच्चपन में आप जो पढ़ाओगे वही उनके दिमाग में छप जाएगा, तो इसलिए के तना बच्चों की परवरिज बहुत ध्यान से करनी चाहिए, तो ऐस इसी टेक्स्ट बुक जो नफरत फैलाती है, उसको तो बिलकुल हटा दिना चाहिए, तो हिंदुईजम, बुद्धिजम, रामायन, कर्म, महा भारत, धर्म, ये सारी चीजे जो इंक्लूट की गई हैं, इससे पढ़ाई और बढ़िया होगी, विजन 2030 को रियलाइस करने के लिए, प्रिंस सल्मान जो हैं, वो बहुत कुछ कर रही है, वो यूग को लेके आ रहे हैं, आयूरवेद को लेके आ रहे हैं, भारत से वैसे भी साओधी के बहुत अच्छे रिलेशन है, और इस तरीके का जो स्टेप है, वो और जादा बूस्ट करेगा, हमारी ancient history भारत में इसको बताया नहीं जा रहा है, लेकिन आप देखें, साओधी में बताई जा रही है, क्या बात है, इंग्लिश लैंग्वेज को भी mandatory कर दिया है, रिफॉर्म सो जो है, उसमें अप इंग्लिश लैंग्वेज भी पढ़ाई जाएगी, मैं आपको बता देता हूँ, इस देखिए, ठीक है, इस तरीके के सवाल जो है न, वो पूचे गए हैं साओधी के स्कूलों में, करिकुलम में इंक्लूड, अब सवाल पूचे गए, इसका मतलब रमायन, महा भारत कर्म के बारे में सब पढ़ाया जाएगा, तो अच्छी ख़बर है हमारे लिए ये, और वै ठीक है, ये ancient history है, बुद्धिजम को पढ़ाना चाहिए, in fact, Christianity, Hinduism, Islam, सबको पढ़ाना चाहिए, लेकिन उसकी सही teachings देनी चाहिए, ये भी जरूरी है समाज को आगे ले जाने के लिए, तो टेलिग्राम पे आप मुझे follow कर सकते हैं, और यहाँ पे आपको lectures की PDF मिल जाएगी खुच रहे परते रहे देसे सिद्धान तक ने उतरी signing हो